Hello friends, welcome back to my YouTube channel Rising Bharat. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे अपने घरों में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत बड़े डाउट की। एक्चुअली दो डाउट्स हैं। आपको पता होगा मैंने पिछले दो तीन वीडियो में आपको creta के बारे में बताया है, creta की Price Hike हुई है, इसके अलावा creta के Features रिमूव किए गए हैं, इसके अलावा creta के waiting period पे मैंने वीडियोस बनाए हैं। वो वीडियोस आप लोगों ने नहीं देखे हैं अभी तक, तो यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में बात कर रहा हूँ दो बड़े डाउट की जो उन वीडियोस से निकल के आए हैं। आप लोगों को पता है कि creta की तीसरी बार यहाँ पर Price Hike हुई है और धीरे-धीरे के करके कंपनी ने यहाँ पर Features गाड़ी में कम किए हैं। तो डाउट ये बनता है हमारे व्यूअर्स का, हमारे सब्सक्राइबर और जो कस्टमर्स हैं उनका, कि हमने जब गाड़ी बुक की थी तो उसकी प्राइस कुछ और थी और अब कंपनी ने प्राइस बढ़ा दी है, तो क्या हमें पुरानी प्राइस पे गाड़ी मिलेगी या फिर जब हम डिलीवरी लेंगे तो हमें नई प्राइस देनी पड़ेगी। तो दोस्तों एक तो ये डाउट हो गया, और दूसरा जो डाउट है वो ये है कि जब हमने गाड़ी बुक की थी उस टाइम पे गाड़ी में जो Features आ रहे थे ज़्यादा Features हमें मिल रहे थे, और अब गाड़ी में कंपनी ने Features कम कर दिए हैं उसी वेरिएंट में, तो क्या हमें पुराने Features जो आ रहे थे वो मिलेंगे या फिर जो नई गाड़ी आ रही है जिसमें Features रिमूव कर दिए गए हैं वो मिलेंगे। तो इन दोनों डाउट का आपको मैं इस वीडियो में जवाब दूंगा। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। और वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कर दे दोस्तों। अब हम वीडियो में जो दो डाउट है उनकी बात कर लेते हैं। पहला डाउट कि हमारी जो creta है या कोई भी गाड़ी आप बुक करते हो उसके बाद अगर उसकी प्राइस बढ़ जाती है जब आप उसकी डिलीवरी लेते हो तो दोस्तों आपको बिल्कुल नई प्राइस देनी पड़ती है, जो उसकी न्यू प्राइस है आपको वो पे करनी पड़ेगी, पुरानी प्राइस से कोई भी लेना देना नहीं होगा। पुरानी प्राइस का आपसे आपकी जो गाड़ी की डिलीवरी है उससे कोई मतलब नहीं रहेगा, आप नई जो उसकी प्राइस है वो आपको पे करनी पड़ेगी। तो पहला डाउट आपका क्लियर हो गया होगा आशा करता हूँ। अब दूसरे डाउट की बात करते हैं कि Features रिमूव किए हैं। तो दोस्तों सीधी सी बात यह है कि पुराना प्रोडक्शन था कंपनी का, वो सारे उसके वेरिएंट्स और वो सारी गाड़ियाँ ख़त्म हो चुकी होंगी क्योंकि कंपनी पे वेटिंग है, तो इसका मतलब यही है कि डिमांड ज़्यादा है गाड़ी की। तो वो सारे जो प्रोड्यूस किए थे उसने पुराने प्रोडक्ट गाड़ियाँ वो तो सारी उसकी ख़त्म हो गई होगी। तो अब जो नया बैच आएगा वो Features रिमूव होकर ही आएगा, तो आप लोगों को Features रिमूव होके ही मिलेंगे। अगर आपकी जो डीलर के पास अगर कोई पुराना पड़ा हुआ है वेरिएंट वो आपको दे देता है तो वो अलग बात है दोस्तों, लेकिन ऐसा बहुत रेयर केस में हो सकता है। creta जैसी गाड़ियों पे तो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा क्योंकि वेटिंग है तो डेफिनेटली वो आगे एडवांस में उसके ऑर्डर चल रहे हैं। तो आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि अगर आपने पहले गाड़ी बुक की हुई है तो आपको पुरानी प्राइस और पुराने Features के साथ नहीं मिलेगी गाड़ी। अगर चेंज किया गया है उसमें कंपनी के द्वारा कुछ भी तो प्राइस आपको नहीं मिलेगी। जो नई है अगर घटी है तो कम होके मिलेगी, बढ़ी है तो बढ़ के मिलेगी। और यहाँ पर Features की भी हम बात करते हैं तो Features भी अगर कम हुए हैं तो कम होके मिलेंगे, ज़्यादा हुए हैं तो ज़्यादा होके मिलेंगे। तो ये थे आपके दोनों डाउट जो मैंने पूरी तरह से आपको क्लियर कर दिए हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ आ गया होगा। बहुत लोगों ने कमेंट करके पूछा था, इसलिए मैं यहाँ पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाकर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का यह डाउट होगा डेफिनेटली। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए मैं लेकर आता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।